फाइनली मेरा फर्स्ट youtube payment आ चुका है। आज की इस वीडियो में मैं आपसे बताने वाला हूँ कि मेरे youtube payment first payment आने में कितने दिन टाइम लगे, क्या-क्या मेरे को प्रॉब्लम फेस करने पड़े। तो आज की इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। काफ़ी लोगों के साथ ये भी होता है कि जो youtube First Payment का मेल आ जाता है फिर भी अकाउंट में क्रेडिट नहीं होता है। तो कितने दिन टाइम लगता है आपके अकाउंट में youtube से फर्स्ट पेमेंट आने में, कितने दिन टाइम लगता है आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट होने में। तो आज की इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और मैं अपना एग्जैक्ट youtube First Payment कितना मुझे मिला है वो रिवील करने वाला हूँ, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि मेरे को youtube First Payment आने में कितने दिन टाइम लग चुके थे। तो मैं आपको बता दूं कि मेरा जो youtube का चैनल जो है, youtube पार्टनर प्रोग्राम जो मैंने ज्वाइन किया था वो मैंने 7 मार्च को ज्वाइन किया गया था। और youtube का जो गूगल एडसेंस जो होता है वो हर मंथ के 11 तारीख को अपडेट होता है। और 7 मार्च से लेके 30 मार्च तक, 31 मार्च तक मेरा जो डॉलर बना हुआ था वो केवल 44 डॉलर बना हुआ था। और youtube का एक रूल है कि जब तक आपके एडसेंस अकाउंट में 100 डॉलर नहीं हो क्रेडिट होते हैं, नहीं बनते हैं, तब तक आपका जो है फर्स्ट पेमेंट नहीं होता है। उसके बाद जो मेरा 1 अप्रैल से लेके 30 अप्रैल तक जो मेरा है उसमें मैंने लगभग 105 डॉलर के आसपास मैंने अर्न किए हैं। वो दोनों मिलाकर मेरे लगभग 151 डॉलर हो जाते हैं। और मेरा जो youtube First Payment है वो लगभग 1 जून को मेरे बैंक अकाउंट में क्रेडिट होता है। अब इसमें मेरे को क्या-क्या प्रॉब्लम फेस करने पड़ते हैं आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले काफ़ी लोग बोलते हैं कि youtube First Payment में ये प्रॉब्लम आती है, आपके बैंक अकाउंट में प्रॉब्लम आती है, आपको ये करना चाहिए वो करना चाहिए। लेकिन मेरे साथ कुछ ऐसा भी नहीं हुआ। मेरे साथ जो भी प्रोसेस हुआ नॉर्मल सा प्रोसेस हुआ। मैंने क्या किया, अपना बैंक ऑफ बड़ौदा जो मैंने बैंक यूज किया था, बैंक ऑफ बड़ौदा का बैंक अकाउंट यूज किया हुआ था। और काफ़ी लोग ये बोलते हैं कि बैंक से वेरिफिकेशन कॉल आता है, ये कॉल आते हैं, सारे चीज़ें मेरे साथ ये सब कुछ नहीं हुआ था। अब मैं आपको अपना एक्सपीरियंस मैं आपको बताना चाहता हूँ। मैंने भी ये youtube पर सुना था कि आपको बैंक से कॉल आता है, आपको बैंक में जाना पड़ता है वेरिफिकेशन के लिए, ये वो फलाना ढिमकाना, बहुत सारे लोग आप youtube पे जाइएगा तो आपको ये सारे चीज़ें बोलेंगे। तो जो मेरे को 22 तारीख को मेल आता है, 22 मई को मेरे के पास मेल आता है कि जो आपका, आपको स्क्रीन पर भी देख सकते हैं कि आपके जो है जो 151 डॉलर बने हुए थे आपके बैंक अकाउंट में भेज दिए गए हैं। लेकिन मेरे बैंक अकाउंट में अभी तक क्रेडिट नहीं हुए थे। और ये क्रेडिट टाइम लगभग मेरे को 7 से 8 दिन लग गए थे मेरे को बैंक अकाउंट में क्रेडिट होने में। लगभग मेरे को 28 या 29 तारीख को बैंक के, के तरफ से एक और मैसेज आता है रेमिटेंस करके, क्योंकि मेरा एक्सीडेंट हुआ था तो उसमें मेरा स्मार्टफोन ख़राब हो चुका था, तो मैसेज मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं है, नहीं तो आपको यहाँ पे शो कर दिया होता। तो वो रेमिटेंस करके मेरे बैंक से मैसेज आया था कि आपके बैंक में रिसीव हो चुका है। अब मेरे को लगता था कि मुझे बैंक में जाके एक बार वेरिफिकेशन कराना चाहिए, जैसा कि मैंने youtube पर बहुत सारे लोगों के सुना था। मैंने बैंक गया, बैंक मैनेजर से बात किया और मैंने वो मैसेज दिखाया कि आप ये मैसेज देख देख लीजिए, और जो गूगल का पेमेंट रिसिप्ट होता है वो भी मैंने उन्हें दिखाया। तो उन्होंने मुझसे डायरेक्टली बोला कि मुझे इन सारी चीज़ों से कुछ लेना देना नहीं है, बस आप तीन दिन वेट कीजिए, क्योंकि तीन दिन वेरिफिकेशन टाइम लगता है। और जो है मेरे 28 तारीख हुआ था और मैंने लगभग 30 तारीख को 30 तारीख को मैं गया था बैंक में, और मेरे को 1 जून को बैंक के तरफ से मैसेज आता है कि आपके बैंक अकाउंट में 151 डॉलर क्रेडिट हो जाते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि क्या dollar to Indian rupees convert होने में कोई एक्स्ट्रा चार्जेज लगे? बिल्कुल नहीं। आप स्क्रीन पर अगर मिलेगा स्टेटमेंट तो लगा दूंगा, क्योंकि जो है वो मेरा स्मार्टफोन मैंने आपको बताया कि ख़राब हो चुका है, जिसके चलते वो सारे स्टेटमेंट उसी में था, सारे चीज़ें उसी में थी, जिसके चलते काफ़ी सारी डिटेल्स मैं आपको नहीं दिखा सकता हूँ। अगर होगा तो बाद में आप, अगर आपको फेक लगता है तो आप इंस्टाग्राम पर मैसेज कीजिएगा कुछ दिनों बाद, जैसे मेरा स्मार्टफोन ठीक हो जाएगा मैं आपको इंस्टाग्राम पर मैं अपना स्टेटमेंट सेंड कर दूंगा। और बहुत सारे लोग ये बोलते हैं कि फ़र्स्ट पेमेंट आने में ये सारी प्रॉब्लम्स आती है, फेस करनी पड़ती है। मेरे साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ और मेरे साथ एक जून को मेरे बैंक अकाउंट में क्रेडिट हुआ और एक जून को मेरा एक्सीडेंट हुआ उसी दिन। तो I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, मोटिवेशनल लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।